Good morning students, welcome to the Hindi virtual classes. बच्चों, आज हम पाठ बारह सुबह कविता का अगला हिस्सा करेंगे, यानी कि तीसरा स्ट्रेंजा करेंगे। ये प्रातः की सुख बेला है, धरती का सुख अलबेला है। जब सूरज की किरणें सुबह निकलती हैं तो सुख, वो सुख देने वाला समय होता है। जो सुबह का समय होता है वो सुख देने वाला समय होता है। उस समय धरती का सुख अनोखा होता है क्योंकि मौसम सुहावना होता है। अब जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं वो सुबह उठकर जल्दी पढ़ना शुरू कर देते हैं, क्योंकि जो सुबह पढ़ते हैं वो कभी भी भूलता नहीं है। आपको पता है बच्चों, आपके मम्मी पापा ने भी आपको बताया होगा। इससे क्या होता है, नई ताजगी जीवन में भर जाती है और नई कहानी, ऐसा लगता है कि एक हमारी नई शुरुआत है, अगले दिन की नई शुरुआत करते हैं हम, नया जोश पाते हैं प्राणी। और सुबह उठकर जो सभी जीव जंतु है, प्राणी हैं, वो सभी नया जोश पैदा हो जाता है उनमें, काम करने की इच्छा उत्पन्न हो जाती है उनमें, नए जोश से वो खड़े होते हैं काम करने के लिए। अगला स्टेंजा है, खो देते हैं आलस सारा। जब सुबह सूरज की किरणें निकलती हैं तो लोग जो हैं वो अपना सारा आलस्य त्याग देते हैं, छोड़ देते हैं आलस को, और काम लगता है प्यारा। और सुबह सुबह सबको अपना काम प्यारा लगता है। जैसे आप लोग भी बच्चों जब सुबह उठते हैं तो आपको भी स्कूल जाने का होता है, और सुबह जल्दी उठकर आप जल्दी से दैनिक कार्य करके और अपने स्कूल के लिए रेडी हो जाते हैं। ऐसे ही जो आपके घर के मम्मी पापा हैं वो भी सुबह काम पर जाने के लिए तैयार हो जाते हैं अपना आलस छोड़कर। सुबह भली लगती है उनको, मेहनत प्यारी लगती जिनको। और सुबह जो है वो उन लोगों को बहुत अच्छी लगती है जो मेहनत करना पसंद करते हैं, जो मेहनती होते हैं, जिनको मेहनत अच्छी लगती है उनको सुबह भी अच्छी लगती है। जिनको मेहनत करना अच्छा लगता है उनको सुबह भी अच्छी लगती है। मेहनत सबसे अच्छा गुण है, आलस सब आलस बहुत बड़ा दुर्गुण है। मेहनत जो है वो बहुत अच्छा गुण है, सबसे अच्छा गुण माना गया है। हार्ड वर्क, हार्ड वर्क क्या है, सबसे अच्छा गुण है। आलस जो है वो बहुत बड़ा दुर्गुण है, बहुत बुरी आदत है। ठीक है, मेहनत अच्छी आदत है और आलस बुरी आदत है। अगर सुबह भी आलस आ जाए और अगर सब लोग सुबह भी आलस्य को ना त्यागें, आलस करते रहें और बेड पर पड़े रहें, बिस्तर पर पड़े रहें, अपना बिस्तर ना छोड़ें, तो क्या जग सुंदर हो पाए? तो क्या ये संसार हमें सुंदर दिखाई देगा? नहीं। अगर हम अपने अपने कामों पर नहीं जाएंगे, हम आलस्य करके अपने बिस्तर पर ही पड़े रहेंगे, तो यह संसार जो है वो हमें सुंदर दिखाई नहीं देगा। तो सुबह जो होती है वो सुबह का समय सुहावना होता है, नई ताजगी भरने वाला होता है, प्राणियों में नया जोश भरने वाला होता है। तो इस प्रकार सुबह उठकर हमें आलस्य त्याग कर मेहनत करते हुए अपने कार्य करने चाहिए।